इस वक्त PAKISTAN में dailyvloggers को लेके एक शोर मचा हुआ है और हमने ये देखा है कि जिनके गेमिंग चैनल थे, टेक के चैनल थे या कुकिंग चैनल थे, तो अब वो सारे जो है वो vlogging पे जो है वो शिफ्ट हो चुके हैं। अब सवाल ये है कि क्या आप vlogging को एक फ़ील्ड बनाने जा रहे हैं, जैसे इंजीनियरिंग, डॉक्टर या मेडिकल होती है, तो एक अलग फ़ील्ड का दर्जा देने जा रहे हैं। तो ये क्या हमारे नौजवानों ने तो जिसको देखो vlogging की तरफ जा रहा है, तो क्या ये एक फ़ील्ड बनने जा रही है? तो इस पे जो है वो आपकी क्या राय है? आप मुस्कुराने मेरी बात को सुन के।
हाँ, हंसी मुझे इस बात पर आ रही है कि यहाँ पर देखें, एक तरफ हम इनको व्यूज़ भी हम ही लोग दे रहे हैं, ज़ाहिर है बाहर से तो आके कोई नहीं दे रहा ना इनको व्यूज़, व्यूज़ भी हम ही दे रहे हैं और फिर क्रिटिसाइज़ भी कर रहे हैं। तो ये एक तरह का हमारे एक डबल स्टैंडर्ड बन गया है मेरे ख्याल में। हाँ, अगर आप मुझसे मेरी ज़ाती राय पूछें तो मैं तो यही कहूँगा, ज़ाहिर है कि ये अच्छी चीज़ तो नहीं है, क्योंकि ज़ाहिर है कि ये इसमें हम क्या दिखा रहे हैं, अपनी फैमिलीज़ को दिखा रहे हैं, बेपर्दगी हो रही है, कोई अच्छा मैसेज तो नहीं जा रहा इससे।
अच्छा, तो फिर आपके ख़्याल में इन पर क्रिटिसाइज़ होने की क्या वजह है आखिर?
भाई मेरी नज़र में अगर आप देखें तो मेन रीज़न तो यही है इनका कंटेंट। इनके कंटेंट में जो चीज़ें दिखाई जा रही हैं उसमें मोस्टली जो प्रमोट किया जा रहा है वो है बेहयाई। दुपट्टा फैशन अगर आप देखें तो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। फिर इनके नाच गाने, शादी के फंक्शन, जिस तरीके से ये प्रमोट कर रहे हैं बेहयाई को, तो ज़ाहिर है क्रिटिसाइज़ तो होगा। और डेली बेसिस पर जब आप एक ही चीज़ देखेंगे, हमारी जनरेशन एक ही चीज़ देखेगी, तो ज़ाहिर है वो उसी को फॉलो करेगी। अब पता नहीं आप मेरी इस बात को सेकंड करेंगे या नहीं।
आ, नहीं, मैं आपकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ, यकीनन आप ठीक कह रहे हैं। और वैसे भी लाज़मी सी बात है, कोई भी इंसान जो मुसलमान है वो इस चीज़ को कभी प्रमोट नहीं करेगा कि vlogging में इस तरीके से खुलेआम अपनी आ, अपनी फैमिली को दिखा रहे हैं, उस तरीके से बेहूदगी दिखाई जा रही हो, तो definitely this can not be promoted. But what I feel के uh, मेरा इसमें एक अलहदा स्टांस है, मैं अपनी एक अलहदा राय रखता हूँ इसके बारे में। And let's take an example के uh, मिसाल के तौर पे uh, चलें जी, हमने vlogging बंद कर दिया आज से जी, बैंड भी, अब कोई vlogging नहीं करेगा, बंद हो गया सब कुछ, ठीक है। अब आप मुझे बताइए कि क्या अब आप हमारे माशरे में सुधार देखते हैं? अब vlogging के बगैर मतलब माशरा बिल्कुल सुधर जाएगा आपके हिसाब से? तो मेरे हिसाब से तो हमारी नौजवान नहीं सुधरेगी अगर आज आप vlogging बंद भी कर दें, क्योंकि देखें ना 2019-20 से तो vlogging स्टार्ट हुई है, उससे पहले आप बताइए कि हमारी नौजवान नस्ल सुधरी हुई थी? तो यकीनन नहीं सुधरेंगे भाई। अब हमारे पाकिस्तानी ड्रामे देख लीजिए ना, ड्रामों में आपको क्या दिखाया जा रहा है, हमारे यंगस्टर्स की जो है वो ज़हन साजी कैसे हो रही है। हमारे यंगस्टर्स की ज़हन साजी हो रही है कि ड्रामे में दिखा रहे हैं कि ससुर जो है वो बहू पर फ़िदा हुआ हुआ है और जो है वो देवर जो है वो अपनी भाभी पर आशिक हुआ हुआ है। ऑफिस में जो है वो जो लड़की काम करने जा रही है अपने बॉस को जो है वो लाइन मार रही है, बॉस उसको लाइन मार रहा है। तो मतलब आप मुझे बताइए कि ओवरऑल सिचुएशन क्या है। आप कह रहे हैं कि जी vlogging बंद कर दें, ठीक है जी बंद कर देते हैं, लेकिन मुझे बताइए vlogging को बंद करने से क्या हमारी नौजवान सुधर जाएगी? क्योंकि ये बंद करने के बाद भी बिगाड़ के असबाब तो आपके पास आज भी मौजूद हैं ड्रामे और फिल्मों की सूरत में।
देखिए, मैं यहाँ पर आपको ये कहना चाहूँगा कि ड्रामे और vlogging में फ़र्क भी तो है ना। तो vloggers जो हैं वो जो अपना कंटेंट आपको दिखा रहे हैं वो तो अपने घर के डेली रूटीन दिखा रहे हैं।
और ड्रामा तो स्क्रिप्टेड होता है, वो तो हम सब जानते हैं, आप भी जानते हैं।
नहीं देखें, यहाँ मैं थोड़ा सा डिसएग्री करूँगा। आप कह रहे हैं कि ये स्क्रिप्ट ड्रामे स्क्रिप्टेड होते हैं, और भाई वीलॉग भी स्क्रिप्टेड ही होता है। ये सब इनका जो है वो लिखा हुआ होता है कि वो गुम हो गई और जो है वो आज जो है वो मेरा भाई जो है वो सरप्राइज़ दे रहा है, मुझे गाड़ी गिफ्ट कर रहा है, वो अपनी माँ को गाड़ी गिफ्ट कर रहा है, और जो है वो आज हमारे घर में डाकू आ गए। और ये सारी चीज़ें भाई ये भी स्क्रिप्टेड ही होती है। जिस तरीके से आवाम जो है वो ड्रामे से जुड़ी हुई होती है, एपिसोड वन, एपिसोड टू, एपिसोड थ्री, इसी तरीके से वो वीलॉगर की फैमिली से जुड़ जाती है। ये एक एडिक्शन है।
मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ, लेकिन अब मसला ये है ना कि इसका हल क्या है, फिर आप इसका हल कैसे देखते हैं?
आ, देखें, हल इसका बहुत सिंपल है और एक ही है, और वो ये है कि हमें करना क्या है कि हमें सिर्फ वीलॉगर के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि हर वो प्लेटफॉर्म जहाँ पे अल्लाह के कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरह अनाम में फ़रमाया, जिसका मफ़हूम है कि और बेहयाई के जितने भी तरीके हैं उनके पास ही मत जाना, ख्वाह वो पोशीदा हो या ज़ाहिर। और हमें हर प्लेटफॉर्म पर जो है वो उनको क्रिटिसाइज़ करना है, चाहे कोई बेहयाई अपनी वीलॉग के थ्रू फैला रहा हो, चाहे कोई बेहयाई जो है वो ड्रामे के थ्रू, फ़िल्मों के थ्रू। तो हमें ओवरऑल जो है वो इनके ख़िलाफ़ जो है वो आवाज़ उठानी है। सिर्फ फैमिली वीलॉगिंग को बंद करके आप ये नहीं समझ सकते हमारा मुआशरा सुधर जाएगा। और क्योंकि ड्रामे भी हैं जैसे मैंने आपसे ज़िक्र किया, इसी तरीके से जो है वो फिल्म्स भी हैं, गाने भी हैं, तो हमें इक्वल आवाज़ उठानी है हर प्लेटफॉर्म पे। तो मैं समझता हूँ कि हमारे मुआशरे में फिर हम कह सकते हैं कि जो है वो सुधार आ सकता है। वरना एक चीज़ को दबा कर आप सोचें कि we could be a better, so this can be assumption और this can be a dream, but this not relate to the reality. देखें, बहुत सारे यूट्यूबर ऐसे भी हैं vlogging करते हैं, वो वीलॉग बनाते हैं, लेकिन उनकी वीलॉग में जो है वो कोई फैमिली नहीं होती, मतलब वो अपनी वाइफ को, बच्चों को, किसी को भी नहीं दिखाते। जैसे एक नाम इस वक्त आपसे बात करते हुए मेरे दिमाग में आ रहा है, malik abdul fareed साहब बहुत मशहूर हैं माशाल्लाह से, और मैं पर्सनली ख़ुद भी उनको देखता हूँ, उनका वीलॉग देखता हूँ, और वो मक्का मदीना को अपने वीलॉग में एक्सप्लोर कर रहे होते हैं, बहुत अच्छा लगता है। तो कभी हमने उनके वीलॉग में इस तरह की कोई ऐसी चीज़ नहीं देखी। आप देखें तो इस तरह के भी लोग हैं, इस तरह के बेशुमार लोग हैं तो जो इस तरीके का काम कर रहे हैं। मकसद कहने का कि बहुत सारे लोग हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं, यूट्यूब पे वीलॉग बना रहे हैं। तो मसला वीलॉग बनाने का नहीं है, बात यह है कि आप उसमें बेहयाई को प्रमोट ना करें। और सिर्फ बात वीलॉग की भी नहीं है, बात है आप फिल्मों में भी जो हो रहा है, ड्रामों में भी हो रहा है, जहाँ जहाँ अल्लाह के और उसके रसूल की जो सुन्नत की और कुरान के अहकामात की धज्जियाँ उड़ेंगी, वहाँ पर जो है वो हम सब का फ़र्ज़ है बीइंग अ मुस्लिम कि हम वहाँ पे अपनी वॉइसेस को जो है वो रेज़ करें। वरना आखिरत में क़यामत के रोज़ जब अल्लाह के हुज़ूर पेश होंगे तो वहाँ फिर जो है वो जवाब देना पड़ेगा हमें कि हमने आवाज़ क्यों नहीं उठाई।